कि अपने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि हम नियू लोकेशन पर जाने वाले हैं चुकि चर्च है तो हम चर्च की लोकेशन पर चल चुके हैं यहां पर जैसा आप जानते हो कि नाम नहीं दिया रहता है बस नंबर रहते तो इसका नंबर है हम 202 नौर्थीस्ट और भाई ग्राफिक्स मैं बोलूंगा कि एक तब ओपी है कचप की ग्राफिक्स हैं जब आपको यह खेलने को मिलेगा ग्लोबल वर्सन में सीक्रेट मैं तब आप समझ पाओगे क्योंकि अभी जो आप ग्राफिक्स देख रहे हो यह रिकॉर्डड है और यूट्यूब जानती हो कि अफ्लोड करने के बाद काफी कुछ ग्राफिक्स को रिट्यूस कर देता है और उसकी क्वाल्टी भी थोड़ी फ्लर हो जाती है जब आप इसको खुद खेल पाओवे तब अलग ही लेवल का आपका एक्सपीरिंस रहेगा इसकी ग्राफिक्स का पर फिर भी आप देख सकते हो जो घरवर है वो भी सभी नए कर दी गया है पुरानी जो इस ट्रेक्शर से उनको चेंज कर दिया गया है बिल्कुली और जैसा आप यह चर्च देख पार हो सामने से तो आस पास पास पेड़ोड लगा दी है काफी मतलब काफी डेटीनिंग ह यहां से मिल जाएगी तो यहां पर फ्रंट पे एक स्टैच्व लगा हुआ है साथ किसी एंजल का है तो हम साइट से आपको भी दिखा देते हैं कि साइट से कैसे दिखने वाला है आप देख सकते हो भाई एकदम जैसे पीसी वाले गेम होते हैं उस तरह की ग्राफिक्स है और जैसा कि इंप्रूब करें ग्राफिक्स मुझे यह तोड़ा सा डाउट है कि अगर ग्राफिक्स ज्यादा अच्छी कंदे के चक्कर बढ़ गए तो कई एप्लिकेशन इतनी हाई लेबल की ना हो जाए कि जो लोर डिवाइस है वो अखी ना करता है जैसा कि मेरा भी और यह भी सब नए तरीके से बना दिया है और इस साइट से आप व्यू देखो कितना कमाल का व्यू आ रहा है इदर और तो मैं अंदर चलके आपको दिखा देता हूं कि अंदर से कैसे दिखने वाला है चर्च तो यहां पर जैसे आप इंटर कुरो के लेप्ट और राइड दोनों साइड में आपको दो छोटी-छोटी कब्रे मिलेंगे इसमें चुप सकते हो या कैम कर सकते हो अगर तब आप अपने टीन से अकेल इन कर गया हो तब और काफी यहां पर लोकेशन ऐसी है जहां पर आप अराम से फायर कर सकते हैं निक्यों और जो इस ट्रैक्चर है अंदर से चर्ज का वो भी काफी अच्छा है मतलब ग्राफिक्स बहुत ही कमाल कि हैं इसमें और यहां पर कोई भी क्लिच नहीं सबसे अच्छी बात यह है जो जैसे वाटरफॉल था वो भी न्यू एडिशन थ लेकिन काफी सारे वहां पर जैसे मैंने एक्सप्रोड किया तो वहां पर लगों पांच से फिलिच मैंने खुद पाया थे बट यहां पर कोई ग्लिच नहीं और यहां पर जो बाहर का एरिया है वह आप देख पा रहे हैं जो ट्री लगे हुए है और जो गार्डन है इस चर दो आप चुप भी सकते हो आपको कोई स्पॉट भी नहीं करपाएगा अगर आप पहले से यहां पर क्योंकि यहां पे तितना तो मुझे नहीं लग रहा है कि पॉस्पर लोग अगर सामने असको यार रहा है और उसको ना पथा हो तो आज़ानी से वह देख नहीं सकता है औ और आप उसको आराम से सूट कर पाऊगे उसके उपर तो आई होग यह अभी तो नहीं आने वाला सिक्रेट मैप लगभग सीजन 14 के इन तक आ जाए मेबी यह बाहर का एरिया है यहाँ पर एक आपको कराज मिल जाएगा यहाँ पर नॉर्मली मुझे पाइक ही मिली है और कभी-कभी यहाँ पर बगई और क्यूएस भी मिल जाती है और यह आसपास के एरिया का व्यू है जो चर्च के पास वाले घर हैं और बाकी सभी चीजे तो ग्राफिक्स भाई मैं फिद से बोलूँगा अलग ही लेवल के हैं तो वीडियो आपको कैसी लगी यह कमेंट बॉक्स में लिके जरूर बताएगा और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहे योटाई स्पोर्स पाई सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत पूलना प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को खाणिओ हुआ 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 है